हम में से बहुत सारे लाइव स्ट्रीमर्स अपने चैनल पर मोबाइल गेम्स को लाइव स्ट्रीम करते हैं और किसी भी मोबाइल गेम को लाइव स्ट्रीम करने के लिए हमारे पास दो ही ऑप्शन होते हैं। नंबर वन ऑप्शन ये है कि elgato game capture card जैसा एक भारी भरकम इन्वेस्टमेंट करें, जो कि बिल्कुल भी एडवाइजेबल नहीं है अगर आपका चैनल शुरू ही हो रहा है, अभी ग्रो ही हो रहा है तो। और दूसरा ऑप्शन होता है कि किसी भी मिररिंग ऐप का इस्तेमाल करें, ये पावर मिरर वगैरह का। लेकिन उसमें प्रॉब्लम ये आती है कि ठीक ठाक क्वालिटी में हम लोगों ने अपनी जो गेम की स्क्रीन है वो तो मिरर कर दी, लेकिन समझ में ये नहीं आता कि साउंड कैसे पहुँचे पीसी तक, जो कि ठीक ठाक क्वालिटी में हमारी स्ट्रीम जो है वो होनी शुरू हो जाए। और उसके बाद बहुत सारे केबल्स और कनेक्टर्स और जुगाड़, और उसके बाद भी ये होता है कि क्वालिटी कई बार उतनी अच्छी नहीं लगती है हम लोगों को। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे बिना किसी जुगाड़ के, बिना किसी केबल कनेक्टर पे एक भी पैसा इन्वेस्ट किए हुए कैसे वायरलेसली हम लोग अपने गेम प्ले की स्क्रीन को और साउंड को दोनों को ही मिरर करेंगे अपने पीसी पे और वहाँ से उसको स्ट्रीम करेंगे। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी और आपको बहुत पसंद आएगी। जल्दी से शुरू करते हैं वीडियो। तो भाई लोग कैसे हैं आप सभी? I hope सभी ज़बरदस्त जिंदाबाद हमेशा की तरह। Welcome to streamers digest. और ये वीडियो जो है ये सबसे ज़्यादा डिमांड में ये वीडियो था। बहुत सारे भाई लोग बहुत लंबे टाइम से कह रहे थे कि कुछ ऐसा जुगाड़ हो। तो जैसा मैंने आपको बताया कि ज़ीरो इन्वेस्टमेंट है, कोई केबल नहीं चाहिए, कोई कनेक्टर नहीं चाहिए, बस आप लोगों को पे अगर करना है तो बस ये कि फटाफट से लाइक करना है वीडियो को, और सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है streamers digest को तो सब्सक्राइब कर देंगे। सबसे पहला जो स्टेप है इस प्रोसीजर में वो ये है कि हम लोगों को अपने विंडोज़ को अपडेट कर लेना है। जितने भी ऑप्शनल अपडेट्स हैं वो सारे भी आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल करने हैं। ऊपर आपको दिखाई दे रहा होगा एक टू थाउजेंड फोर करके अभी आया था, मतलब आ, कुछ टाइम हो गया है आए हुए, तो उस ऑप्शनल अपडेट को भी हम लोग डाउनलोड करके इंस्टॉल करेंगे। उसके बाद एक और अपडेट आया है। जितने भी ऑप्शनल अपडेट हैं वो सभी आपके पीसी में इंस्टॉल्ड होने चाहिए, नंबर एक। फिर उसके बाद हम लोग चलते हैं विंडोज़ की स्क्रीन पर, देखते हैं आगे का प्रोसीजर क्या है। अगले स्टेप में हम लोग सर्च करेंगे ब्लूटूथ डिवाइसेज। अपने विंडोज़ पीसी पे मैं सर्च करता हूँ ब्लूटूथ, ऊपर ही आ रहा है Bluetooth and other devices settings, click करते हैं यहाँ पर और ब्लूटूथ को टर्न ऑन कर लेते हैं। यहाँ पे आप देखिए कि नीचे मेरा जो स्मार्टफोन है वो पेयर्ड नहीं है, तो यहाँ पे पेयर करेंगे दोनों को। मैं क्लिक करूँगा ऐड ब्लूटूथ और अदर डिवाइस, क्लिक करेंगे ब्लूटूथ पर और अपने डिवाइस पे भी, अपने स्मार्टफोन पे ही ब्लूटूथ ऑन कर देंगे। और इतना करने के बाद जैसे ही हमारा डिवाइस यहाँ पे डिटेक्ट होता है, नीचे आ गया गैलेक्सी एस नाइन प्लस, हम लोग क्लिक करेंगे और कनेक्शन सेंड करेंगे और यहाँ पे रिसीव करते हैं, ओके और कनेक्ट। और आप ये देखिए कि हमारे डिवाइसेस जो है आपस में पेयर हो गए हैं, कनेक्ट हो गए हैं। आप नीचे देखिए तो लिखा आ रहा है यहाँ पर ये हमारा स्मार्टफोन आ गया है। अगले स्टेप में हम लोगों को क्या करना है, हम लोग चलेंगे माइक्रोसॉफ्ट स्टोर पे और वहाँ से एक छोटा सा फ्री ऐप डाउनलोड करेंगे। इस ऐप का नाम है ब्लूटूथ ऑडियो रिसीवर। तो मैं सर्च करता हूँ ब्लूटूथ ऑडियो रिसीवर, ये आ गया ब्लूटूथ ऑडियो रिसीवर। क्लिक करते हैं इसको और इंस्टॉल करते हैं जल्दी से।
ओके, तो इंस्टॉल होने के बाद हम लोग करेंगे लॉन्च इसको, और लॉन्च करने के बाद आप ये देखिए कि ऊपर ही हमारे डिवाइस का नाम आ रहा है Galaxy S nine plus. Click करते हैं इस पर और क्लिक करते हैं ओपन कनेक्शन। ऊपर देखिए लिखा आ रहा है कनेक्टेड, और आप स्मार्टफोन की स्क्रीन पे भी देख सकते हैं कि लिखा आ रहा है कनेक्टेड फॉर ऑडियो, यानी कि अब हम लोग अपने स्मार्टफोन से अपने पीसी पे ऑडियो भेज सकते हैं वाया ब्लूटूथ। इतना करने के बाद हम लोग मिनिमाइज़ करेंगे और अब हम लोग चलते हैं ओ बी एस की स्क्रीन पे और देखते हैं कि वहाँ पे पूरी सेटिंग कैसे करनी है। ओ बी एस के इंटरफेस पे जाने से पहले हम लोग मिरर कर लेंगे अपने स्मार्टफोन की स्क्रीन को पीसी पे। मैं ओपन करता हूँ ए पावर मिरर, और ए पावर मिरर ही मैं ओपन कर लेता हूँ अपने स्मार्टफोन पे भी। और अब हम लोग ये देख रहे हैं कि हमारे स्मार्टफोन की स्क्रीन जो है वो मिरर हो चुकी है। अब हम लोग चलते हैं ओ बी एस में और देखते हैं कि आगे कैसे हम लोग पूरी सेटिंग करनी है। ओ बी एस में सबसे पहले हम लोग एक सोर्स ऐड करेंगे और ये होगा वो विंडो जिसपे हमारे मोबाइल की स्क्रीन जो है उसको मिरर किया जा रहा है। हम लोग क्लिक करेंगे add source window capture, okay, और यहाँ पे मैं चूज़ करूँगा A power mirror live stream. Click करते हैं करते हैं ओके, और आप देख रहे हैं कि लॉबी हमारी तैयार है ऑलरेडी। तो इसको स्ट्रेच कर लेते हैं अपने कैनवस साइज़ पे, और यहाँ पे मैं ये देखिए ये ये डिवाइस है जो आपको दिखाई दे रहा है, बिल्कुल वायरलेसली कनेक्टेड है। मैं थोड़ा सा वॉल्यूम इसका बढ़ा देता हूँ और आप ये देख रहे हैं कि ब्लूटूथ का वॉल्यूम मैं कितना बढ़ा लूँगा, सफिशिएंट जो कि ठीक रहे। So it is fine right now. अभी आप देखिएगा कि जो ऑडियो है उसकी क्वालिटी कैसी है और उसमें लैग एक्चुअली कितना हो रहा है, कोई स्क्रीन टू जो आपको दिखाई दे रहा है उसमें कुछ लैग है या नहीं है। तो मैं टैप करता हूँ यहाँ पर और क्लिक करते हैं स्टार्ट पर। तो अभी आपको एक आइडिया मिल गया होगा डेस्कटॉप ऑडियो की साउंड का। ये साउंड बिल्कुल ऐसी ही रहेगी जब तक कनेक्टिविटी स्ट्रांग रहेगी। एंड I hope ये जो जुगाड़ है, it's not a जुगाड़ है और ये आपको डिसअपॉइंट भी नहीं करेगा। और फाइनली अगर आप पबजी मोबाइल जैसा एक मल्टीप्लेयर गेम स्ट्रीम करते हैं और आपको अपने टीममेट से बात करने की ज़रूरत है ड्यूरिंग the game play, तो वो करेंगे आप डिस्कॉर्ड का इस्तेमाल करके यूजिंग your PC. और अभी तक भी टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में आपका अपना डिस्कॉर्ड सर्वर नहीं है तो you are missing a big thing. आज की तारीख में हर एक लाइव स्ट्रीमर का अपना डिस्कॉर्ड सर्वर होता ही है। अगर आपका अपना डिस्कॉर्ड सर्वर अभी तक नहीं है तो इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेकआउट करिए, एक लिंक दिया है, कंप्लीट ट्यूटोरियल है कि कैसे आप अपना डिस्कॉर्ड सर्वर बना सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल अभी तक नहीं किया है तो, और वो घंटा आपको ज़रूर बजा देना है, नोटिफिकेशन को कर देना है ऑल पे, क्योंकि आपको पता है कि सारा चमत्कार उस घंटे से ही होता है। जब भी एक हेल्पफुल, एक यूजफुल वीडियो आती है हमारे गेमर भाई लोगों के लिए, हमारे स्ट्रीमर भाई लोगों के लिए, तो वो घंटा बजता है और आप लोगों को पता लग जाता है कि वीडियो आ गई है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।